हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज का हमारा टॉपिक है money heist interesting facts and the scope of video production business. मैंने आज एक बुक पढ़ी है जिसका नाम है Money Heist interesting Facts, और इस बुक के कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स पढ़ के मैंने बहुत सारी नई चीज़ें रियलाइज़ की हैं। मैं इस बुक के बारे में और इस वेब सीरीज़ की सक्सेस से हम क्या बिजनेस सीख सकते हैं, ये दोनों बातें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। आजकल video production business क्यों इतनी profitable Niche हो गई है? वीडियो क्रिएटर्स की डिमांड आज बहुत ज़्यादा है। जिसके पास भी एंड्रॉयड मोबाइल है वो एक अच्छी कंटेंट से भरी वीडियो क्रिएट करके यूट्यूब पे अपलोड कर सकता है। मतलब video production बहुत ईजी हो चुका है। ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। वार्निंग, ये शो सोसाइटी को एक मैसेज दे रहा है। इनफैक्ट Money Heist करके कोई भी कभी भी कुछ नहीं बनता, कोई भी हीरो नहीं बनता, एंड में सबका नुकसान ही होता है। ये शो सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए ही देखना चाहिए। ये एक ड्रामेटिक और थ्रिलिंग स्पेनिश शो है जिसे पूरी दुनिया से प्यार मिला है और ये Netflix की वर्ल्ड वाइड सबसे पॉपुलर सीरीज़ में से एक है, जिसका मेन रीज़न है सीजन्स के साथ साथ कैरेक्टर्स की सही डेवलपमेंट और शो की स्टोरी में बढ़ता हुआ सस्पेंस और टेंशन। अगर आप भी इस सीरीज़ के फ़ैन हो तो आगे मिलने वाली कुछ जानकारी आपको पूरी तरह से हैरान कर देगी। Unknown and interesting facts. The hidden tribute Salvador Dali mask. मैंने आज ये Money Heist का मास्क पहना है क्योंकि ये एक स्पेनिश आर्टिस्ट का फेस है। एक्चुअली ये मास्क इस वेब सीरीज से भी पहले पॉपुलर था। स्पेनिश आर्टिस्ट जिन्हें सैल्वाडोर डली के नाम से जाना जाता है और आर्ट की दुनिया को सही दिशा दिखाने में इनका बहुत बड़ा हाथ था। उनके बिजार स्टाइल और एंटी मॉडर्न कैपिटलिस्ट व्यूज़ ने ना ही सिर्फ स्पेनिश बल्कि पूरी दुनिया के आर्ट सीन को इम्पैक्ट किया है। इस शो में उनके इनफेमस फेस को एज अ मास्क इस्तेमाल किया गया है उनको रिस्पेक्ट देने के लिए, ताकि उनकी याद में उनके आर्टवर्क्स को भी ज़िंदा कर सकें। The professor Sergio Marquina. Professor की चाइल्डहुड में उनको बहुत बीमारियां हुई थी। उनकी माँ की डेथ उनके चाइल्डहुड में ही हुई थी। प्रोफेसर के फादर एक बैंक रॉबर बन गए थे क्योंकि प्रोफेसर का इलाज करने के लिए उनको मनी चाहिए थी। पर प्रोफेसर के फादर को गोली मार दी गई थी बैंक रॉबरी के टाइम पे। प्रोफेसर का एक ही सपना था कि उनके फादर के बैंक रॉबरी प्लान को रियलिटी में करके दिखाना है। रॉयल मिंट में जाके खुद के लिए मनी प्रिंट करना चाहते थे प्रोफेसर, क्योंकि वो कभी किसी से भी मनी चोरी नहीं करते थे। उनको जो मनी चाहिए वो प्रिंट करके लेना चाहते थे और इस चोरी में कोई भी मरना नहीं चाहिए, किसी का भी खून गिरना नहीं चाहिए। ये the professor brand policy थी।
टोक्यो। सबसे अच्छे आइडियाज़ सबसे सिंपल चीज़ों से इंस्पायर होके आते हैं और इस सीरीज़ में सबसे यूनिक बात यह है कि इसके कैरेक्टर्स के नाम फेमस सिटीज़ के ऊपर रखे गए हैं। ये सब काफ़ी सोचा समझा लगता है, पर ये सब शुरू शो के क्रिएटर एलेक्स पिना से हुआ, जिनको कोई अंदाज़ा नहीं था कि सिर्फ शर्ट पे टोक्यो वर्ड लिखे होने से उनके कलीग जीसस कोलेमेनर इतने ज़्यादा इंस्पायर हो जाएंगे। Is Money Heist based on a real story? The best heist in history. क्या Money Heist एक असली कहानी पे बेस्ड है? ये सवाल इस वक्त शो के बारे में सबसे ज़्यादा सर्च किया जाने वाला सवाल है। तो जवाब है नहीं, ये किसी रियल इवेंट पे बेस्ड नहीं है, पर इसमें रियल लाइफ से कुछ इंस्पिरेशन ज़रूर ली है, जैसे कि famous red jumpsuit, Salvador Dali mask and running motif of the song Bella Ciao. तो आइए हम बात करते हैं एक रियल लाइफ हाइस्ट के बारे में। Isabella Stewart Gardner museum heist 1990। Nineteenth century में इजाबेला स्टीवर्ट गार्डनर के पास बहुत बड़ी आर्ट कलेक्शन थी और उसने इजाबेला स्टीवर्ट गार्डनर म्यूज़ियम भी फाउंड किया था बॉस्टन में। इस म्यूज़ियम में काफ़ी महंगी और इकलौती पीसेस थी काफ़ी बड़े पेंटर्स जैसे विरमीर रेम्ब्रांट और मैनेट। 1990 में दो लोगों ने, जो कि पुलिस के रूप में एक डिस्टर्बेंस कॉल आंसर कर रहे थे, उन्होंने 13 पेंटिंग्स चुरा ली जिनकी लगभग कीमत 500 मिलियन डॉलर थी और वो आज दिन तक कोई नहीं ढूंढ पाया है। Money heist business lesson number one, हमेशा एक एक्सटेंसिव रिसर्च करें, क्योंकि आपकी सभी रिसर्च आपको अपने बिजनेस और अपने टीम को प्रोफेसर की तरह मैनेज करने में मदद करेगी। Number two, the fuel of desire. Professor के मन में बहुत गहरी डिज़ायर थी रॉयल मिंट ऑफ स्पेन को लूटने के लिए। वो अपने पिता को श्रद्धांजलि दे रहे थे जो अपने बीमार बेटे यंग सर्जियो के इलाज के लिए बैंक लुटेरे के रूप में काम कर रहे थे। उसी तरह हमारे मन में भी अपने गोल को लेकर एक बहुत गहरी डिज़ायर होनी चाहिए। Number three, the faith goes a long way. जब भी प्रोफेसर और उनकी टीम के बीच बातचीत बंद हो जाती थी या कम्युनिकेशन कट जाता था, तब भी सभी मेंबर्स अपना काम पूरा करते थे, ये सोचकर कि बाकी साथी भी वापस आएंगे अपने हिस्से का काम करके। सेम तरीके से अगर हम भी अपना काम नहीं करेंगे, बस यही सोचकर कि बाकी टीम वाले तो करेंगे नहीं, तो डिले तो होना ही है, तो इस तरह से क्या ही ग्रोथ होगी।
Number four, the power of visualisation. Late Stephen Covey ने अपनी best seller book the seven habits of highly effective people में बताया था कि हर चीज़ की क्रिएशन दो बार होती है, एक बार अपने माइंड में फर्स्ट क्रिएशन और फिर in physical reality second creation. जितना ज़्यादा हम मेडिटेट करेंगे उतना ही हम अपने फ्यूचर गोल्स को डिटेल्ड और क्लियर देख पाएंगे। Number five, planning like a master. Professor बिना कोई शक एक चेस प्लेयर थे, तभी वो हाइस्ट के प्लान की हर छोटी डिटेल का ध्यान रख पाते थे। और इसी तरह हमें भी अगर फ्यूचर में कम से कम प्रॉब्लम्स फेस करनी है तो हमारा प्लान बहुत ही ज़्यादा सॉलिड और स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। Number six, branding your ways to their heart. Heist का एक सबसे इंपॉर्टेंट रूल ये भी है कि किसी का भी खून नहीं बहना चाहिए। मार्किना का फेस एकदम सीरियस था जब उसने टीम को बताया कि जैसे ही किसी का एक बूंद खून भी गिरता है तो हम सीधा रॉबिन हुड से किसी कोई छोटे मोटे गुंडे बन जाएंगे। ऐसे ही एंटरप्रेन्योरशिप में अपनी पर्सनल ब्रांडिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाती है। ये कस्टमर को मदद करती है कि वो हमें किस तरह देखता है, और जैसे कि हम सब जानते हैं, customer is king. Number seven, consistency pays down the road. जब आप अपने गोल को कन्वर्ट कर लें एक डेली एक्शन प्लान में, तब सिर्फ एक अकेला काम ही आपको करना है, वो है डू. जैसे कि late American entrepreneur and motivational speaker Jim Rohn ने कहा है कि सक्सेस ना तो मैजिकल है और ना ही मिस्टीरियस, ये तो बस बेसिक फंडामेंटल्स अप्लाई करने का एक परिणाम है। नंबर एट, कितना अजीब होता अगर प्रोफेसर सारे काम खुद ही करता, प्लान बनाना, फिर उसे एग्जीक्यूट करना, सिस्टम्स हैक करना, पर कोई सारे काम खुद नहीं कर सकता। इसलिए प्रोफेसर की ही तरह सबको एक टीम की ज़रूरत होती है जिसका भी सेम माइंडसेट हो और साथ ही जो एक जैसा सोचे। अपनी टीम बनाए अगर आपको सच में ग्रोथ चाहिए तो। Video business, create your own videos and sell. Secret tip for easy video creation. आइए जानते हैं वो कुछ प्लेटफॉर्म्स जहां आप अपनी वीडियोस बना के अच्छे खासे प्रॉफिट के साथ सेल कर सकते हैं। नंबर वन, यूडेमी। अगर आपकी टीचिंग स्किल्स अच्छी हैं तो आप इस प्लेटफॉर्म पर बड़े आराम से अपनी एजुकेशनल वीडियोस को सेल कर पाएंगे। नंबर टू, यूस्क्रीन। ये प्लेटफॉर्म कुछ ही तरह के कंटेंट को इस्तेमाल करता है। इस पर educational videos, fitness, entertainment, cooperative training या फिर मटेरियल्स फॉर मेंबरशिप साइट जैसा कंटेंट भी डाल सकते हैं अगर आपको इस प्लेटफॉर्म पर अच्छा करना है।
नंबर थ्री वीमियो। एक और ऑप्शन है वीमियो, जिसने अभी एक ऑन डिमांड प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, जहां इसके प्रो सब्सक्राइबर को 90% तक का रेवेन्यू और साथ ही वीडियोस पर रेंट और बाय का ऑप्शन भी मिलेगा। इसकी मंथली सब्सक्रिप्शन सिर्फ फोर्टीन डॉलर्स है, जहां आपको थर्टी डेज़ फ्री ट्रायल भी मिलेगा और आप रिस्क फ्री होके इस प्लेटफॉर्म को फ्री ट्राई कर सकते हैं। Number four, Amazon video direct. जी हाँ, अब अमेज़ॉन भी घुस चुका है यूज़र क्रिएटेड वीडियो मार्केट में, जहां क्रिएटर्स अपनी वीडियोस अपलोड कर पाएंगे अमेज़ॉन प्राइम वीडियोस पर और उनके स्ट्रीम डार के हिसाब से रॉयल्टी भी ले पाएंगे। और साथ ही यहाँ पर काफ़ी ऑप्शंस भी मिल जाएंगे मोनेटाइजेशन के, जैसे रेंट और सेल, या फिर आप अपनी वीडियोस फ्री भी कर सकते हैं पर एड सपोर्ट के साथ। और यहाँ आप वीडियोस का एक पैकेज बना के भी प्रोवाइड कर सकते हैं एक एड ऑन की तरह अमेज़ॉन प्राइम वीडियो सब्सक्रिप्शन के साथ। बोनस सीक्रेट टिप, हर बार आपको वीडियोस बनाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो आपके लिए ये काम करेंगी, बस आपको उन्हें पे करना है और अपना कीमती वक्त बचा लेना है। जैसे कि I D P L R dot com, ये पी एल आर प्रोडक्ट्स होते हैं, आपको वेब पर बहुत सारी पी एल आर वीडियोज़ मिलेंगी। अगर आपको और भी कोई प्लेटफॉर्म पता है तो हमें ज़रूर बताएं। और मैंने इस वीडियो में एक बड़े प्लेटफॉर्म के बारे में बात नहीं की है, क्या आप बता सकते हैं कि वो क्या है, कौन सा है वो बड़ा प्लेटफॉर्म जिसके बारे में मैंने आज नहीं बताया? कमेंट करें। और अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो एक लाइक तो बनता है, शेयर करें इसे अपने दोस्तों के साथ और उन्हें भी अपनी टीम में शामिल कर लें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.